हेलो चिल्ड्रन, बहुत बहुत स्वागत, बहुत बहुत प्यार। तो चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक, और आज हम पढ़ेंगे बिंदु, रेखा, रेखाखंड और किरण के बारे में। बच्चों, ये छोटी छोटी सी बातें हैं जो आपको जानना बहुत ज़रूरी हैं, और क्योंकि आगे इनसे संबंधित आगे बहुत सारे चीज़ें जो आती हैं, और जब तक आपको इनके कंसेप्ट क्लियर नहीं हो पाते तो आप इनमें अंतर नहीं कर पाते हैं कि किरण, रेखा खंड और रेखा इनमें क्या अंतर है। तो आइए शुरू करते हैं आज इसी टॉपिक पर। तो चलिए एक एक करके सीखते हैं। तो सबसे पहले बिंदु। देखो बच्चों, बिंदु क्या होता है? बिंदु जैसे बिंदु का पहले तो प्रतीक होता है ऐसा एक डॉट सा, एक ऐसा निशान, इसको हम कहते हैं बिंदु, ठीक है। बिंदु का ये केवल किसी चीज़ की स्थिति को दिखाने के लिए होता है। जैसे मैं कहता हूँ कि चलो राम यहाँ पर खड़ा है इस बिंदु में ए में, तो ये ए की या राम की स्थिति दिखा रहा है बिंदु के द्वारा, ठीक है। तो बिंदु हम केवल स्थिति को दिखाने के लिए करते हैं, और बिंदु की ना तो लंबाई होती है, ना चौड़ाई होती है और ना ऊंचाई होती है। तो खैर बहुत सिंपल सिंपल छोटी छोटी बातें हम सीखेंगे, बहुत ज़्यादा गहराई में हम नहीं जाएंगे, आपके स्तर के हिसाब से, क्लास के स्तर के हिसाब से। तो बिंदु के बारे में इतना जानकारी काफ़ी है कि बिंदु जो है इसकी लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई नहीं होती। ये केवल किसी चीज़ की, ये किसी वस्तु की, किसी व्यक्ति की स्थिति को बताने के लिए हम इसको प्रयोग में करते हैं। उसके बाद आया रेखाखंड। देखिए पहले रेखाखंड। देखो बच्चों, जैसे कि आपको मालूम है खंड का मतलब होता है टुकड़ा, और रेखा, रेखा आपको पता है ये एक माना एक रेखा, जैसे हम कहते हैं बेटा इतनी लंबी रेखा खींचो, ये रेखा। तो इसके इसके एक हिस्से को, रेखा के एक हिस्से को रेखा खंड कहते हैं। देखिए जैसे मैं कहूँ कि सात सेंटीमीटर का एक रेखा खंड खींचिए, सात सेंटीमीटर का एक रेखा खंड खींचिए। देखो बेटा, हम इसको रेखा नहीं बोलेंगे, एक्चुअली बोलते तो हम ये है कि सात सेंटीमीटर लंबी लाइन खींचिए, रेखा खींचिए, लेकिन बेटा वो होता है रेखाखंड। अब रेखा और रेखाखंड में ये अंतर होता है कि जो रेखाखंड है ये रेखा का एक हिस्सा है। रेखाखंड के दो अंत पॉइंट होते हैं, यानी देखो इसके दो एंड पॉइंट्स होते हैं, ये यहाँ से शुरू हुई यहाँ पे ख़त्म हो गई, या यहाँ से शुरू हुई यहाँ पर ख़त्म हो गई, तो हमें मालूम है इसको हम माप सकते हैं, स्केल से रेखाखंड को हम माप सकते हैं, क्योंकि हमें मालूम है इसकी एक निश्चित लंबाई होगी। माना हम कहते हैं सात सेंटीमीटर लंबा रेखाखंड खींचे तो हम स्केल से सात सेंटीमीटर मापते हैं और सात सेंटीमीटर लंबा रेखाखंड खींच लेते हैं। तो हमें उसके दोनों पॉइंट पता है कि हमने कहाँ से शुरू किया और कहाँ पर उसको ख़त्म कर रहे हैं बनाना। तो उसके दो एंड पॉइंट होते हैं। तो किसी भी रेखाखंड क्या होती है, रेखाखंड के दो एंड पॉइंट होते हैं और ये दो बिंदुओं के बीच की सीधी सीधी दूरी है। जैसे ये दो बिंदु हैं, ये दो बिंदु हैं, तो अगर इनके हम सीधी इनके ऐसे मिला दें इन दोनों बिंदुओं को सीधा सीधा, ठीक है, तो ये आपका रेखाखंड बन जाता है। तो दो, दो बिंदुओं के बीच की दूरी, डायरेक्ट सीधी दूरी, ये हो गया रेखाखंड। अब देखिए रेखाखंड में अब अंतर, रेखाखंड और रेखा में अंतर देखिए आप कि अगर हम इसके इस एंड पॉइंट को इधर बढ़ा दें और इसकी, इसको हम अनंत तक बढ़ा दें और इसको इधर से भी हम इसको अनंत तक बढ़ा दें, यानी यहाँ से भी हमें इसके छोर का पता ना चले और यहाँ से भी इसके छोर का पता ना चले, इसकी लंबाई अनंत हो जाए, तो उसको कहते हैं हम रेखा, उसको कहते हैं हम रेखा। देखो बेटा, रेखा को बनाया नहीं जा सकता क्योंकि रेखा की लंबाई अनंत होती है, ये सीमित लंबाई नहीं होती है। रेखा की लंबाई को हम नाप नहीं सकते, हम सिर्फ रेखा खंड यानी रेखा के किसी टुकड़े को, जिसको हम रेखा खंड कहते हैं, उसको तो हम माप सकते हैं, सेगमेंट इसको इंग्लिश में कहते हैं, ठीक है। लेकिन हम रेखा को नहीं माप सकते, रेखा की लंबाई तो अनंत होती है। आपने देखा होगा, अब अब बड़ी क्लास में पढ़ोगे, नंबर लाइन होता है एक, जिसमें हम नंबर लिखते हैं जीरो एक दो तीन चार पाँच छः। अब जब आपको मालूम है गिनतियाँ असंख्य होती हैं, कहीं ख़त्म नहीं होती, और इधर से शून्य के इधर भी ऋणात्मक संख्या है, अब बड़ी क्लास में पढ़ोगे वो भी असंख्य होती हैं, तो इसीलिए उसको नंबर लाइन कहते हैं क्योंकि उसका कोई अंत नहीं होता। तो आप सिंपल सा एक छोटी सी चीज़ सीख लीजिए कि रेखा रेखा खंड में एक छोटा सा अंतर है कि रेखा के कोई ना, कोई भी अंत पॉइंट नहीं होता, ये दोनों तरफ असीमित लंबाई होती है रेखा की, और रेखा खंड रेखा का एक टुकड़ा होता है जो कि जिसकी की लंबाई को हम माप सकते हैं। यही अंतर है रेखा खंड और रेखा में। उसके बाद ये हो गया। अब देखिए आप किरण, किरण किसे कहते हैं? किरण के जान बारे में जानना आपको बहुत ज़रूरी है कि अब आपने देखा होगा टॉर्च है जैसे, या आप कहते हैं सूर्य की किरण आई, ठीक है। तो अब आपको मालूम है जो किरण आ रहा है, ये प्रकाश की किरण है या सूर्य की जो किरणें हैं वो सूर्य से होती हैं, शुरू ऐसे जो सूर्य से आती हैं तो एक जगह से आ रही हैं और इस तरह से वो पृथ्वी पे पड़ती हैं, फिर ये दूसरी किरण आई इस तरह से। तो आपको मालूम है इसका एक पॉइंट तो है ये यहाँ से आ रही है, लेकिन यहाँ इसको यहाँ ये अनंत तक चलती हैं, जैसे टॉर्च है। अब आप देखिए टॉर्च से जो रोशनी जाती है, जब आप टॉर्च जलाते हैं तो आ तो वो टॉर्च से रही है, किरण कहाँ से शुरू होती है? टॉर्च से शुरू हो रही है, जैसे आपने टॉर्च को जलाया, लेकिन ये किरण कहाँ तक जाती है इसको हम माप नहीं सकते हैं, तो दूर दूर तक कहीं तक भी जाती है तो उसको हम माप नहीं सकते। तो किरण में क्या होता है कि एक पॉइंट तो हमें मालूम है, इसका एक एंड पॉइंट तो हमें मालूम है, ओरिजिन यानी कहाँ से शुरू हो रही है ये तो हमें मालूम है, लेकिन इसका दूसरा एंड हमें पता नहीं है कहाँ तक है, ये हमें पता नहीं है। तो किरण में क्या होता है कि किरण को हम कैसे दिखाते हैं कि ये यहाँ से शुरू हुई लेकिन यहाँ ये किस कितनी दूर तक जा रही है ये हमें नहीं मालूम, इसलिए एरो से दिखाते हैं, यानी कितनी भी दूर जा सकती है ये। तो किरण में, रेखाखंड में और रेखा में तीनों में मेन डिफरेंस ये है कि किरण का जो किरण होती है इसका एक पॉइंट तो एक एंड पॉइंट हमें पता होता है, या एक ओरिजिन पॉइंट जहाँ से ये शुरू हो रही है, स्रोत जहाँ से है वो तो हमें पता है, लेकिन इसका दूसरा जो अंत बिंदु है वो हमें पता ही नहीं है, अनंत लंबाई तक होता है। तो हम उसको कैसे दिखाते हैं, एक तरफ एंड में ये पॉइंट बनाते हैं और दूसरी तरफ हम एरो, एरो का मतलब होता है कि ये अनंत लंबाई तक चल रही है, ठीक है। जो लाइन है उसको हम ऐसे दिखाते हैं, दोनों तरफ एरो, यानी इधर से भी कितनी भी लंबी हो सकती है, इधर भी कितनी भी बढ़ाई जा सकती है, दोनों तरफ बढ़ाई जा सकती है कितनी भी। तो ये हो गई रेखा, दोनों तरफ एरो है, मतलब इसका कोई भी एंड पॉइंट नहीं है, यानी शुरू कहाँ से हो रही है, ख़त्म कहाँ पे हो रही है, ऐसा कोई भी पॉइंट नहीं है। तीसरा होता है रेखाखंड। रेखाखंड को हम दो पॉइंट दिखाते हैं, यानी इसका शुरू कहाँ से हो रहा है और ख़त्म कहाँ पर हो रहा है ये भी हमें मालूम है। तो रेखाखंड के दो एंड पॉइंट होते हैं। और जो किरण है, रेज जिसको हम बोलते हैं रेज, इसका एक ही एंड पॉइंट होता है, दूसरा एंड पॉइंट नहीं होता है। और जो लाइन है यानी रेखा है, इसका कोई एंड पॉइंट नहीं होता है। और जो बिंदु है, बिंदु it has position only, इसका केवल स्थिति होती है, it has no length, breadth और नो हाइट, इसकी लेंथ, ब्रेड्थ और हाइट कुछ भी नहीं होती, लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई कुछ भी नहीं होती। तो यही इनका बेसिक डिफरेंस है। तो अब जब हम कोण पढ़ेंगे तब हम किरण के बारे में और पढ़ेंगे, कोणों के बारे में पढ़ेंगे इससे नेक्स्ट वीडियो में। सो I hope कि आपको बिंदु, रेखा, रेखाखंड और किरण इनमें अंतर समझ में आ गया होगा। So thanks a lot.